Hey what's up guys, Anuj here and welcome to the DSA-One course. और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Queue Data Structure के बारे में। आज हम देखेंगे queue को आप कैसे इंप्लीमेंट करते हो C++ और Java के अंदर। अभी तक हमने queue को खुद से इंप्लीमेंट करके देख लिया है, कैसे आप एरे से इंप्लीमेंट करते हो, कैसे आप लिंक लिस्ट से इंप्लीमेंट करते हो। बट आपको ऑलरेडी लाइब्रेरी फंक्शंस मिलते हैं C++ और Java के अंदर queue को इंप्लीमेंट करने के लिए, सो that आपको पहले अगर कोई क्वेश्चन आया जहां पर queue यूज हो रहा है तो आपको खुद से बैठ के ना करना पड़े उसको इंप्लीमेंट, ठीक है। तो हमें वहां पर उन फंक्शंस का यूज करना चाहिए, देखते हैं कैसे इंप्लीमेंटेड होते हैं। पहले C++ का देखते हैं, उसके बाद हम Java का भी देख रहे होंगे। ऑलराइट, तो यहाँ पर आप यार एक ये होती है, ठीक है, queue नाम की लाइब्रेरी होती है आपकी, उसको आप इंपोर्ट करा लेते हो, हैशटैग इंक्लूड। उसके बाद queue को आप इस तरीके से इनिशियलाइज कर लेते हो। यहाँ पर आप किसी भी टाइप की queue बना सकते हो, मैं यहाँ पर इन टाइप की बना रहा हूँ, आप चाहो तो किसी भी टाइप की queue बना सकते हो। उसके बाद अगर आपको queue के अंदर एलिमेंट डालने हैं, मतलब एनक्यू ऑपरेशन करने हैं, तो एनक्यू ऑपरेशन करने के लिए आपके पास फंक्शंस होते हैं पुश, ठीक है। तो सपोज करो ये आपकी queue है, तो इसके अंदर पहले एक एलिमेंट डलेगा 10, तो 10 डल गया। उसके बाद अगला एलिमेंट डलेगा 20, तो पीछे से हमेशा एलिमेंट डालते हैं। उसके बाद अगला डलेगा 30, और अगर निकालने की बारी आएगी तो सबसे पहले पहला एलिमेंट जो पहले डला था वो पहले बाहर निकलेगा, राइट। इस तरीके से queue काम करती है। तो इसके अंदर एक फंक्शन होता है queue डॉट फ्रंट। इसका काम होता है जो फ्रंट में एलिमेंट होता है, जो कि नेक्स्ट अब निकलने वाला है, उसको रिटर्न करता है ये, ठीक है। ये इसको बाहर नहीं निकाल देता, बस ये प्रिंट आपको पीक करके बताता है एक तरीके से, ठीक है। तो ये बस बता देगा कि हाँ टॉप पर ये वाला एलिमेंट है, ये इसको निकालेगा नहीं, मतलब ये रिटर्न करेगा 10, बट ये इसको बाहर नहीं निकालेगा। ओके, अगला है queue डॉट बैक। ये बताता है कि लास्ट में कौन सा एलिमेंट आ रहा था आपके, ठीक है, कि बैक में कौन सा एलिमेंट है। तो फ्रंट वाला फ्रंट वाले को बताता है, बैक वाला बैक को बताएगा, ये बता देगा 30, तो यहां से रिटर्न होगा आपका 30, ये भी एलिमेंट को बाहर नहीं निकालेगा। अगला है queue डॉट पॉप। ये होता है आपका queue से एलिमेंट को बाहर निकालने काम में आता है, ठीक है। तो अगर आपको एलिमेंट बाहर निकालना है तो जो आपका पहले डला था फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, तो ये आपका पहले डला था तो ये आपका बाहर निकल जाएगा 10, ठीक है। तो queue डॉट पॉप ये काम करता है। अगेन अगर हम queue डॉट फ्रंट करेंगे तो अब हमें मिलेगा 20, राइट। और अगर आपको चेक करना आपकी queue एम्प्टी है या नहीं है तो उसके लिए आपके पास फंक्शन होता है queue डॉट एम्प्टी, ये आपका बुलियन वैल्यू रिटर्न करता है। तो queue के अंदर यही सारे फंक्शंस होते हैं C++ के अंदर। अब जरा Java के अंदर बात कर लेते हैं कि किस तरीके से इंप्लीमेंटेड होता है। तो यहाँ पर मैंने एक java dot util dot star करके इंपोर्ट करा लिया, क्योंकि मल्टीपल चीजें इंपोर्ट करानी थी। यहाँ पर queue भी इंपोर्ट कराना था, लिंक लिस्ट भी इंपोर्ट कराना था, एरे डेक भी इंपोर्ट कराना था। तो यहाँ पर चल क्या रहा है बेसिकली जान लेते हैं। तो queue बेसिकली Java के अंदर एक इंटरफेस होता है, ठीक है, queue is an interface. और queue को इंप्लीमेंट कर रखा है लिंक लिस्ट ने और एरे डेक ने। तो इन दोनों कंक्रीट क्लासेस ने queue को इंप्लीमेंट किया हुआ है। Queue बेसिकली एक इंटरफेस है, इसको इन दोनों क्लासेस ने इंप्लीमेंट किया हुआ है। तो आप चाहे ये लाइन लिखो चाहे ये लाइन लिखो, दोनों में से कोई भी लाइन लिखोगे तो आप लोगों की queue इंप्लीमेंट हो जाएगी। आप चाहो तो इस वाली लाइन को कमेंट कर सकते हो तो वो भी काम करेगा और सारी सारी फंक्शनलिटी सेम रहने वाली है। यही फायदा होता है यार किसी भी इंटरफेस का, क्योंकि इंटरफेस ने अपने कुछ फंक्शंस दे दिए हैं कि हमारे भाई ये सारे फंक्शन है, ऑफर, पोल, पीक, इनको आप लोग इंप्लीमेंट कर लोगे तो आप लोग आराम से काम चला सकते हो, ठीक है। तो इन्होंने भी इंप्लीमेंट कर रखा है, इन्होंने भी इंप्लीमेंट कर रखा है अपने Java के अंदर। तो आ, लेकिन आ, आप लोगों को रिकमेंड किया जाता है कि आप लोग एरे डेक का यूज करो यार, जब भी आप इंप्लीमेंट करो ना, तो इसे हम कहते हैं एरे डेक। एरे डेक का यूज करो हमेशा, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों का एरे यूज हो रहा होता है इंटरनली और कैशिंग वगैरह का इशू नहीं आता, ठीक है। क्योंकि कैशिंग की वजह से एक तरीके से ओवरहेड आ जाता है, बाकी लिंक लिस्ट के अंदर आप लोगों की कैशिंग चल रही होती है, तो इसीलिए रिकमेंड किया जाता है एरे डेक वाला तरीका। ऑलराइट, अब जरा देखते हैं इसके अंदर फंक्शन कौन कौन से होते हैं। तो C++ के अंदर से आपके पुश फंक्शन यहाँ पर होता है आप लोगों के ऑफर, ठीक है। ऑफर करते हो तो आप लोगों का एक एलिमेंट डल रहा होता है, तो आपने ऑफर किया तो पहले डलेगा 10, उसके बाद डलेगा ट्वेंटी, फिर डलेगा लास्ट में थर्टी। ऑलराइट, अगर आप लोगों को पहला एलिमेंट बाहर निकालना है, जो पहले डला था वही वाला एलिमेंट पहले बाहर निकालना है, तो उसके लिए फंक्शन होता है पोल, ठीक है। पोल से आप लोगों का रिटर्न हो जाएगा ट्वेंटी, तो ये वाला फंक्शन रिटर्न करेगा आपको twenty. Peek, peek basically check करने के काम में आता है कि कौन सा वाला एलिमेंट अब निकलने वाला है बाहर, ठीक है। ये एलिमेंट को बाहर नहीं निकालता, तो पोल तो क्या करेगा, एलिमेंट को बाहर निकाल देगा टेन को। पीक देखेगा कि कौन सा वाला एलिमेंट अब बाहर निकलने वाला है, तो देखिए अच्छा ट्वेंटी बाहर निकलने वाला है तो ट्वेंटी रिटर्न कर देगा, बट ट्वेंटी को बाहर नहीं निकालेगा। Alright, queue dot size basically बताने में काम आता है कि कितने एलिमेंट अब इस क्यू के अंदर है, तो यहाँ पर दो एलिमेंट है तो ये दो रिटर्न करेगा। और क्यू डॉट एम्प्टी आप लोगों का बुलियन रिटर्न करता है, अगर क्यू एम्प्टी हुई तो ये आपका ट्रू करेगा, अदरवाइज फॉल्स करेगा। तो यहाँ पर हमारी क्यू एम्प्टी नहीं है तो यहाँ पर हमें फॉल्स मिलने वाला है। तो यही सारे फंक्शन होते हैं आप लोगों की जावा के अंदर क्यू से रिलेटेड। इनके अलावा कुछ और फंक्शंस भी होते हैं, जरा उनके बारे में भी देख लेते हैं। जावा के अंदर थोड़ी सी और एक्स्ट्रा चीजें होती हैं। तो जावा के अंदर कुछ और फंक्शन भी होते हैं। एक होता है आप लोगों के जो एक्सेप्शन थ्रो करते हैं और एक होते हैं जो आपके एक्सेप्शन थ्रो नहीं करते हैं। ये जो अभी हमने फंक्शन देखे ये सारे सारे आपके एक्सेप्शन थ्रो नहीं करते हैं, लेकिन इनके अलावा कुछ और फंक्शन होते हैं। एक्सेप्शन क्यों थ्रो कर रहे हैं? बेसिकली सपोज करो आप लोगों की क्यू ऑलरेडी एम्प्टी है, लेकिन फिर भी आप इसके अंदर से एलिमेंट बाहर निकालने का ट्राई कर रहे हो, तो यहाँ पर आप लोगों का नल रिटर्न हो जाएगा अगर आपकी क्यू एम्प्टी है। लेकिन अगर आप लोगों को चाहिए कि नहीं एलिमेंट एम्प्टी है तो नल रिटर्न ना हो, आप लोगों का एक्सेप्शन थ्रो हो, तो उसके लिए आप लोगों के पास फंक्शन होता है यार, उसके लिए फंक्शन होता है आप लोगों का रिमूव। तो पोल के कॉरेस्पॉन्डिंग फंक्शन होता है आपका रिमूव, लेकिन ये आपका एक्सेप्शन थ्रो करेगा। सिमिलरली ऑफर के कॉरेस्पॉन्डिंग होता है ऐड, तो आप लोग चाहो तो ऐड कर सकते हो क्यू के अंदर एलिमेंट डालने के लिए, चाहो तो आप लोग ऑफर कर सकते हो क्यू में एलिमेंट डालने के लिए, बट ऐड आपका एक्सेप्शन थ्रो कर देगा अगर कैपेसिटी से ज्यादा आप एलिमेंट डालने का ट्राई कर रहे हो क्यू के अंदर, ठीक है। बाकी एक होता है पीक के कॉरेस्पॉन्डिंग होता है आपका एलिमेंट, तो आप लोग एलिमेंट करके भी पीक कर सकते हो, बट अगर आपकी क्यू एम्प्टी हुई और आप लोग फिर भी उसके अंदर एलिमेंट करते हो तो आप लोग यहाँ पर एक्सेप्शन मिलेगा, बट यहाँ पर आप लोगों को नल मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बात समझ में आ रही होगी। तो आप लोगों को ये भी आप यूज कर सकते हो फंक्शन, चाहो तो आप लोग ये भी फंक्शन यूज कर सकते हो, आप लोगों के यूज केसेस पर डिपेंड करता है। बाकी मैं जनरली ये वाले फंक्शन यूज कर रहा होता हूँ जो कि एक्सेप्शन थ्रो नहीं करते हैं, और बाकी जो भी होता है मैं खुद ही हैंडल कर लेता हूँ कि क्यू एम्प्टी तो नहीं है, ठीक है। तो ये होती है हमारी क्यू की इंप्लीमेंटेशन जावा के अंदर। इन सब के ऊपर हम क्वेश्चंस कर रहे होंगे कुछ आने वाली वीडियोस के अंदर। अगर वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना, करना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।